अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। Welcome to delightful dishes with Kulsum. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रमज़ान स्पेशल शीर खुरमा। मैं आज आपके साथ शीर खुरमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में शीर खुरमा बना रही हूँ। देखिए, मैंने इसके लिए पाव किलो बादाम लिए हैं और पाव किलो पिस्ता। इन्हें मैं उबलते हुए पानी में भिगोने के लिए रात को ही डाल रही हूँ। आप चाहें तो दो तीन घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। चिरौंजी और काजू को मैंने ऐसे ही रखा है, वो मैं बाद में ऐड करूँगी। अब मुझे यहाँ कुछ सूखे मसाले लगेंगे, इलायची, जावित्री, जायफल और शक्कर। मैंने एक पंद्रह इलायची लिए हैं, दो जायफल लिए हैं और थोड़ी शक्कर ली है, तीन टेबलस्पून। इन सभी को मैं मिलाकर अब बारीक पेस्ट बनाऊँगी मतलब पाउडर बनाऊँगी। मैं यहाँ आठ लीटर का शीरखुरमा आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, आठ लीटर मैंने दूध लिया है। दूध को अब मैं एक बड़े से पतीले में डाल रही हूँ। दूध में हमें ज़्यादा पानी नहीं मिक्स करना है। अगर ज़्यादा पानी हम दूध में मिक्स करेंगे तो शीर खुरमा उतना मज़ेदार नहीं होगा और इसका टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं आएगा और गाढ़ा भी नहीं होगा। देखिए, मैंने जो ड्राई फ्रूट्स भिगोए थे उन्हें मैंने इस तरह बारीक काट लिया है। चिरौंजी को मैंने भूनकर छील लिया है और काजू को बारीक टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। अब दूध उबलने के बाद दूध में मैं अढ़ाई किलो शक्कर डाल रही हूँ, ढाई किलो शक्कर। थोड़े काजू और बादाम का मैंने पेस्ट बना लिया था, उसका मैं यहाँ पेस्ट दूध में मिक्स कर रही हूँ। दूध को हमें अच्छी तरह हिला हिला के गर्म करना है, नहीं तो दूध नीचे लगने के चांस भी रहते हैं। शक्कर और दूध अच्छी तरह मिक्स हो जाने के बाद मैं यहाँ वो जो मैंने जावित्री इलायची का पाउडर बनाया था उसको मिक्स
थोड़ी सी केसर लेके गरम दूध में भिगोने के लिए एक घंटा पहले रख दिया था। केसर डालने से इसका कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है।
मैं ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। मैंने आधा किलो घी लिया है इतने ड्राई फ्रूट्स के लिए। देखिए, ड्राई फ्रूट्स को हमें अच्छी तरह ब्राउन होने तक घी में रोस्ट कर लेना है। देखिए, मैंने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लिया है। ड्राई फ्रूट्स कितने आप ज़्यादा डालेंगे आपका शीर खुरमा उतना अच्छा होगा। सारे शक्कर और वो जो पाउडर डाला था उसको पक जाने के बाद हमें ड्राई फ्रूट्स मिक्स करना है दूध में। ड्राई फ्रूट्स मिक्स करने के बाद हमें पाँच से दस मिनट तक पका लेना है। अब लास्ट में हम इसमें सेवियाँ डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक आधा पैकेट सेवियाँ ली है। आधे पैकेट सेवियों को मैं घी में रोस्ट कर रही हूँ। रोस्ट करके हमें दूध में मिक्स कर देना है। मिक्स करके सेवियों को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। सेवियों को थोड़ा सा पकने में हमें बंद कर देना है। देखिए हमारा शीरखुरमा कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है।
आप देख सकते हैं। आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छे लगे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक करना मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।